स्टुडेंस आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे लाइनेक्स ओपरेटिंग सिस्टम के एडवांस फीचर्स और फंक्शन्स का नेक्स पार्ट ओके हम लोगोंने 6 पॉइंट्स क्लियर कर लिये थे आज मैं 7 पॉइंट आपको पढ़ाने जा रही हूँ लाइनेक्स पर डाकुमेंटेशन हे तू लाइनेक्स ओपरेटिंग सिस्टम के अंतरगत इस सिस्टम के इंस्टॉलेशन से लेकर प्रोग्राम के क्रियान वयन तक सभी प्रकार के सुधाएं लब्द होती है लाइनेक्स उपरेटिंग सिस्टम में अगर हम डाकुमेंटेशन करना चाहें तो डाकुमेंटेशन से लेकर और अन्य जो सुविधाएं हैं उनके सिस्टम के इंस्टॉलेशन तक सभी सुविधाएं आपको उपलब्ध होती हैं और किसी भी प्रोग्राम के क्रियान वैन तक की सभी जो भी सुविधाएं होती हैं वो सारी सुविधाएं लाइनेक्स उपरेटिंग सिस्टम पे उपलब्ध होती हैं और समान रूप से Linux operating system के को परिचालित करने में या उसे चलाने में कोई भी समस्या उत्पन नहीं होती है लेकिन अगर इसके परिचालन में कोई इसको चलाने में या इसको operate करने में कोई समस्या आती है तो इसमें एक help का विकल्प भी दिया होता है जिसको चुनकर हम अपनी समस्या का समधान सरलता से कर सकते हैं असानी से कर सकते हैं और Linux में अगर हम option से हमारा सरल निदान नहीं हो रहा है समस्या का या निराकर नहीं हो रहा है तो हम Linux operating system पर असंग के programmers work करते हैं ठीक है कार करते हैं तो उनकी सहायता से भी हम अपनी समस्या का समधान कर सकते हैं तो यह आपका 7th point है I hope कि आपको यह clear हो गया होगा next point है Linux operating system में आप अपनी अशिक्ता नुसार किसी भी task को चैन कर सकते हैं टास्क यानि कि कोई भी work का चैन कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं ठीक है और उसका अपने program में उप्योग भी कर सकते हैं और इस प्रकार Linux अपने system को पूरता वैवसाइक software है यानि कि Linux operating system एक वैवसाइक software है पूर्ण रूप से और इसमें वैवसायों से समंदित किसी भी कारे को हम सरलता से संपन कर सकते हैं साथ ही Linux के द्वारा या सुधा भी प्रतान की जाती है कि हम इसके operating system को network द्वारा सहता प्राप्त करके या चाहें तो CD के द्वारा भी संचालित कर सकते हैं यानि कि network यानि कि अगर internet से भी connect करना चाहें तो भी कर सकते हैं और प्लस अगर हम CD इसमें लगाना चाहें तो CD भी लगा सकते हैं और से संचालित कर सकते हैं नेक्स पॉइंट है बचों आपका नाइन्स पॉइंट लाइनेक्स operating system के अंतरगत standard TCP यानि कि transmission communication protocol और IP इंटरनेट प्रोटोकाल यह आप network file system जो होते हैं आपके network information services और session message message ब्लॉक आदी का भी प्रियोग इसमें लाइनक्स के अंतरगत किया जाता है ठीक है यानि कि इस पॉइंट से हमें ब्रीफली संचेप में यह समझ सकते हैं कि लाइनक्स operating system में यह सभी सुधाएं हमें उपलब्द होती है ठीक है रूटीन में बताता है रहता है और message ब्लॉक भी होता है नेक्स्ट है आपका Linux एक पूर्टा मल्टी टास्किंग सिस्टम है मल्टी टास्किंग मतलब सभी तरीके के कारे करता है यह उड़ मल्टी टास्किंग जिसमें आप एक ही समय में विभेन प्रकार के डिवाइसे जैसे मॉड़ें प्रिंटर आदि को भी एकसेस कर सकते हैं यानि इनका सबका भी यूज कर सकते एक साथ और इसके अथिक सिस्ट को बैग्राउंड में भी आप रख सकते हैं उसे संचालित कर सकते हैं साथ में यह 10 तक आपको आई हो की क्लियर हो गया बच्चों अब नेक्स्ट पॉइंट हम नेक्स्ट वीडियो में स्टुड़ी करेंगे